इस वीडियो में दी हुई जांकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई का उप्योग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछे, अगर आप इस वीडियो को देखर किसी दवाई का उप्योग करते यह ulceration में फायद इमंध है और पाचन तंतर के आंतरक शलेश मस्तर की रक्षा करता है बेल किसी भी दुश्प्रभाव के लिए नहीं जानी जाती है यह दस्त के मामले में मलत्या की आवरती को कम करता है और आतों की एठन और दर्द को शांत करता है चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में एक, इसमें रेचक गुण होते हैं जो कप्च को नियंतरित करने के लिए आंत को साफ करने में मदद करते हैं दो, यह दस्त के मामले में मलत्या की आवरती को कम करता है और आतों की एठन और दर्द को शांत करता है तीन, यह कोलाई, जियाडिया और रोटावाइरिस के विकास को रोगता है और आतों पर उनके जहरीले प्रभाव को रोगता है चार, यह एक काडियो प्रोटेक्टिव फल है जो एंटियोक्सिडन से भरपूर होता है जो हृदय रूगों के जोखिम को कम करता है पांच, बेल में अंटी बैक्टिरियल, अंटी फंगस और अंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं यह त्वचा के संक्रमन के लिए एक उत्कृष्ट उपाय है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को जरूर लाइक करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को और नोटिफिकेशन पर सेट करें